सायुक्त राश्रकी जनरल असेंबली में भारत ने पाकस्तान पर करारा हमला बोला अलपसंख्यक अधिकारों के उलंगन के मामने में भारत में पाकस्तान को गेरा है यूएन जीये में भारत का बक्ष रखते हुए ज्वाइन सेक्रेटरी श्रीनिवास उत्रू ने कहा कि पाकस्तान नहीं यहाप ने अलपसंख्यकों को खत्म कर दिया है और अभी भी वहाँ हिंदू, सिख्ख और रिसायू के अधिकारों का लगातार उलंगन हो रहा है यूएन में भारत ने पाकस्तान को घेरा है, अलपसंख्यकों के अधिकार को लेकर भारत ने अपनी बात रखी है कि पाकस्तान में किस तरीके से अलपसंख्यक लगातार कम हो रहे है, उनके अधिकारों का लगातार उलंगन हो रहा है इस वक्त की बड़ी जानकारी है जो की यूएन से निकल कर सामने आई वही दूसरी तरफ जम्मो कश्मीर के मुद्धे पर भारत की तरफ से पाकिस्तान को करारा जवाब दिया क्या है यूएन में जोइन से क्रिस्टी शिरमा सबोत्यू ने कहा कि जम्मो कश्मीर और लगदात का संपूर्ण की इंदरशासित का देश भारत का अभिन हिस्सा है और रहेगा तो पाकिस्तान को करारा जवाब जम्मो कश्मीर के मसले पर मुद्धे पर दिया गया है सक्त लहिजे में भारत ने एक बार फिर से पाकिस्तान को ये बता दिया है कि जम्मो कश्मीर भारत का अभिन अंग है और हमेशा बना रहेगा जम्बू कश्मीर भारत का अभेन हिस्सा है भारत ने पाकस्तान को दो टूक ये कह दिया है पिछले 42 दिनों से दिल्ली एम्ज में भरती राजू श्रिवास्तव का निधन हो गया 10 अगस्त को जिम में कसरत करने के दौरान उन्हें दिल का दौरा पढ़ा दो विधान मंत्री मोदी और यूपी के सीम योगी अधित्पिनाद समेट कई हस्तियों ने राजू श्रिवास्तव के निधन पर दुख जताया यूपी विधान सभा में भी राजू श्रिवास्तव को शधांचली दी गई और उनके लिए दो मिनट का मौन रखा गया विधान में बच्चा चोरी के शक में लोगों ने एक आदमी की बुरी तरह से पिटाई कर दी जिसमें वो गंभी रूप से घायल हो गया जिसके बाद इसकी खबर पुलिस को मिली तो उसने पिटते हुए आदमी को लोगों के बीट से बचाया जहां लोग बच्चा चोरी के शक में एक आदमी को बुरी तरह पीट रहे थे मौके पर भीड कठा थी कोई लात घूसे से तो कोई डंडो से इस आदमी को मार रहा था पिटाई के बाद लोगों ने कार में भी बुरी तरह तोड खोड़ की पूरी कार को तहस नहस कर दिया इतना ही नहीं गाड़ी में आग भी लगा दी गई जिससे पूरी कार जल गई उधर पिटाई की वज़े से आदमी बुरी तरह घायल हो गया था जिससे अस्पताल में भरती करवाना पड़ा जिसका सहारा लेकर वो यूक्रेन की लोगों में एक डर पैदा करना चाहता है और डर ये कि जंग जीतने के लिए पुतिन किसी भी हद तक जा सकते हैं पिर चाहे वो परमानू पावर प्लांट पर हमला ही क्यों नहोंग कि उनकी सेना पिछले करीब साड़े चे महीने से जापरिज्या परमानू पावर प्लांट के आसपास कर भी रही है जापरिज्या परमानू पावर प्लांट के पास चड़ी जंग पर तो यूएन की संस्ता आई ये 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 यानी इंटनेशनल अटॉमिक एनजी एजनसी भी चिंता जाता चुकी है आई ये ये की टीम ने वहां का दौरा भी किया था इसके साथ ही फ्रांस के राश्टपती इम्मैनूल मिक्रों ने भी पुतिन से प्लांट के करीब से भारी हत्यार हटाने की अपील की थी लेकिन उनकी अपील मानना तो दूर पुतिन ने यूक्रेन के एक और प्रमानू प्लांट को निशाने पर ले लिया सूत्रों के हवाले से खबर है कि ब्रिचन में हिंदू और मुस्लिम समुदाय के बीच आग लगाने के पीचे पाकिस्तान का हाथ है इस बार वहां के समेदिक शेर में पाकिस्तान से जुड़े मुस्लिम संगठनों ने एक मंदिर पर हमला कर दिया बीते शनिवार और रविवार को ब्रिचन के लेस्टर शेर में भी हिंदो और मुस्लमान आमने सामने आ गये थे और वहां भी एक मंदिर को ही निशाना बनाया गया था लेकिन लेस्टर शान्त हुआ तो एक दिन बाद वहां से लगबग 80 किलोमीटर दूर समेदिक शेर में हिंदो और मुस्लिम समुदाय के बीच बवाल शुरू हो गया सामने आई तस्वीरों में मुस्लिम प्रदर्शनकारी जुंड में दुर्गा भवन नाम के मंदिर की तरफ कूच करते नजर आए मास्क से मूढ धके प्रदर्शनकारी भेडियों की तरह मंदिर पर तूट पढ़ने की फिराक में थे कुछ तो पुलिस के सामने ही मंदिर परिसर की ग्रिल पर चड़ते दिखे और गले फाल फाल कर अल्ला हो अकबर के नारे लगाने लगे बताया गया कि जिस मंदिर पर हमला हुआ वहां साधवी रितंबरा जाने वाली थी इसी के खिलाब वहां मुस्लिम संगठोनों ने धमकी दी थी